और वहीं इस बीच एक बड़ी खबर सामने आ रही है। वहीं आपको बता दें कि इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां पर वीएलसीसी कंपनी की मालकिन सीईओ पर मुकदमा दर्ज किया गया है। इस वक्त की बड़ी और अहम खबर, जहां पर वंदना लूथरा, सीईओ मनीष झा समेत तीन लोगों पर एफआईआर दर्ज की गई है। इस वक्त की बड़ी और अहम खबर, जहां पर कोर्ट के आदेशों पर यह मुकदमा दर्ज किया गया है। वहीं आपको बता दें कि कोर्ट के दखल के बाद तीनों पर मुकदमा दर्ज किया गया। और इसके अलावा आपको बता दें कि किस आरोप में मुकदमा दर्ज किया गया है, तो धोखाधड़ी के आरोप में यह मुकदमा दर्ज किया गया और ये कोतवाली सेक्टर उनचालीस में मामला दर्ज हुआ। इस वक्त की बड़ी और अहम खबर, जहां पर वीएलसीसी कंपनी की मालकिन सीईओ पर मुकदमा दर्ज हुआ है और कोर्ट के आदेश के बाद तीन लोगों पर एफआईआर दर्ज हुई है। वंदना लूथरा, सीईओ मनीष झा समेत तीन लोगों पर एफआईआर दर्ज की गई है और कोर्ट के आदेशों के बाद ये मुकदमा दर्ज किया गया। वहीं आपको बता दें कि कोतवाली उनचालीस में मुकदमा दर्ज हुआ और धोखाधड़ी के आरोप में ये मुकदमा दर्ज किया गया और तीन लोगों के खिलाफ ये मुकदमा दर्ज किया गया और कोतवाली सेक्टर उनचालीस में ये मुकदमे दर्ज हुए हैं। और वीएलसी कंपनी की मालकिन और सीईओ पर ये मुकदमे दर्ज हुए। करीब आपको बता दें कि तीन लोगों पर एफआईआर दर्ज की गई है। वंदना लूथरा, सीईओ मनीष झा समेत तीन लोगों पर एफआईआर दर्ज हुई है। कोर्ट के आदेश के बाद ये मुकदमे दर्ज हुए हैं। वहीं आपको बता दें कि धोखाधड़ी के आरोप में ये मुकदमे दर्ज किए गए। और वहीं बढ़ेंगे अगली खबर की ओर, जहां पर रूस यूक्रेन के बीच युद्ध लगातार खिंचता ही जा रहा है और रूस यूक्रेन में अपने मिसाइल और बम से भारी तबाही मचा रहा है और वहीं मरने वालों की संख्या भी बढ़ती जा रही है और वहीं युद्ध रोकने के लिए तमाम कोशिशें अब भी जारी है। और इसी कड़ी में अमेरिका ने रूस के सामने एक पेशकश रखी है। अमेरिका के राजनीतिक मामलों के विदेश मंत्री विक्टोरिया नुलैंड ने कहा है कि अगर रूस यूक्रेन में युद्ध बंद कर देता है तो मॉस्को के खिलाफ लगाए गए प्रतिबंध हटा लिए जाएंगे। रूस और यूक्रेन के बीच लगातार जंग जारी है। वहीं आपको बता दें कि आज युद्ध का नौवां दिन है और ये लड़ाई अब दिन ब दिन तेज होती जा रही और अभी भी कुछ भारतीय छात्र यूक्रेन की राजधानी कीव और सबसे बड़े शहर खार्किव में फंसे हुए हैं। और वहीं रूसी सेना पिछले 24 घंटे में खार्किव, चेर्निहिव, बोरोदियांका, मारियोपोल में भारी बमबारी की और इन हमले में सिर्फ 24 घंटे के अंदर करीब 22 लोगों की मौत हो चुकी है। और इस बीच भारत सरकार ने बताया है कि कीव में एक भारतीय छात्र को भी गोली लग गई है।
जिसके बाद उसे वापस कीव भेज दिया गया। और यूक्रेन के पड़ोसी देश पोलैंड में मौजूद केंद्रीय राज्य मंत्री जनरल वीके सिंह ने कहा है कि आज खबर मिली कि कीव से आ रहे एक छात्र को गोली लग गई और उसे बीच रास्ते में ही वापस कीव ले जाया गया और हम कम से कम नुकसान में ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को निकालने की कोशिश करें। और वहीं वीके सिंह ने बताया कि अभी 1600 से करीब 1700 बच्चों को भारत भेजना है और पिछले तीन दिनों में सात फ्लाइट में लगभग 1400 बच्चे भारत वापस गए और कुछ बच्चे अपने जरिए से वोरसा पहुंचे थे और उन्होंने अपने रिश्तेदारों के साथ रुकने का फैसला किया और वो पोलैंड में सुरक्षित हैं। और उन्होंने आगे कहा कि हम कुल पाँच फ्लाइट निकालेंगे जिसमें हम 800 से 900 बच्चों को भारत भेजेंगे और हमने बच्चों के रुकने के लिए यहाँ अस्थायी व्यवस्था भी बनाई है। रूसी सेना ने यूक्रेन में सबसे बड़े यूरोप के न्यूक्लियर पावर प्लांट के आसपास के क्षेत्र को अपने कब्जे में ले लिया है और वहीं रूसी सेना यहां हर तरफ से गोलीबारी कर रही है। और इस घटना के बाद यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की ने रूस को परमाणु आतंकवाद करार दिया। और वहीं जेलेंस्की ने मॉस्को पर परमाणु आतंक का सहारा लेने और चेरनोबिल परमाणु दुर्घटना को दोहराने की इच्छा रखने का आरोप भी लगाया। और वहीं जेलेंस्की ने एक वीडियो संदेश में कहा कि रूस के अलावा किसी भी देश ने कभी भी न्यूक्लियर पावर प्लांट पर गोलीबारी नहीं की है और ये मानव जाति के इतिहास में पहली बार है और आतंकवाद देश ने अब परमाणु आतंक का सहारा लेना शुरू कर दिया है। और यूक्रेन में परमाणु संयंत्र में गोलीबारी के बाद ब्रिटेन ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की आपात बैठक भी बुलाई और इसको लेकर अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी ने गंभीर खतरे की चेतावनी दी और साथ ही आईएईए ने कहा कि इस स्थिति के बारे में यूक्रेनी अधिकारियों के संपर्क में है और परमाणु ऊर्जा संयंत्र पर गोलीबारी की खबरों से भी अवगत हैं। रूस और यूक्रेन के बीच चल रही जंग के बीच यूक्रेन में एक और छात्र की मौत हो गई। हालांकि इस छात्र की मौत की वजह जंग नहीं बल्कि स्ट्रोक थी। और वहीं बताया जा रहा है कि छात्र काफी समय से बीमार चल रहा था और वो करीब एक महीने से कोमा में भी था, जिसके बाद कल उसकी मौत हो गई। वहीं आपको बता दें कि यूक्रेन में ये दूसरे भारतीय की मौत है और इससे पहले मंगलवार को भी एक भारतीय छात्र की मौत हो गई थी। और वहीं बताया जा रहा है कि गोलीबारी के दौरान नवीन को गोली लगी थी, जिससे उसकी मौत हो गई थी और नवीन की मौत की खबर की पुष्टि खुद विदेश मंत्रालय ने की थी। और वहीं विदेश मंत्रालय ने नवीन की मौत की जानकारी ट्वीट कर दी और नवीन की मौत पर भी दुख भी जताया। और वहीं यूक्रेन में मारे गए छात्र नवीन के पिता ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि उनके बेटे को पीयूसी में सत्तानवे फीसदी नंबर लाने के बावजूद देश में मेडिकल सीट नहीं मिली। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि भारत में मेडिकल की पढ़ाई बहुत महंगी है, जिस कारण बच्चों को मेडिकल की पढ़ाई के लिए विदेश जाना पड़ता है।